ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका। हमारे साथ मौजूद हैं Virendra Kataria जी, पूर्व एलजी रह चुके हैं, कांग्रेस से राज्यसभा सांसद भी रह चुके हैं और उन्होंने बताया कि किस तरह से राजनीति में वो आए, बचपन से किस तरह से सक्रिय हो गए थे राजनीति में और फिर राजनीति में आए। आज देश की जो राजनीति की व्यवस्था है वो किस तरह से बदल रही है, चरमरा रही है, कहीं ना कहीं उन्होंने ये भी जाहिर किया। आइए उन्हीं से जानते हैं आगे कि और क्या अपने विचार रखते हैं वो आज की राजनीति पर। आ, कटारिया जी, जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि राहुल गांधी को अब कमान सौंप देनी चाहिए, यहाँ मैं बात कांग्रेस की करूंगी। काफी वक्त से हो रहा है कि राहुल गांधी राजनीति में सक्रिय हो रहे हैं, वो होते हैं, उसके बाद काफी वक्त नजर नहीं आते हैं, फिर आते हैं तो थोड़े से आक्रामक दिखते हैं। क्या ये जो तमाम उठापटक है इसके बीच ये माना जाए कि अब कमान सौंप देनी चाहिए राहुल गांधी को?
बात ये है, जब किसी आदमी को आप पूरी जिम्मेवारी ना दोगे, लीडर उसको कहोगे फैसले कोई और करेगा, वही पुराने लोग करते रहेंगे, हैं? दो चार बातों में उनको लीडर बना के कह दिया और दो चार बातें उनके कहने पे हो गई तो लोगों ने you have to change the whole system, whole working of the party. हमारी पार्टी जो आम लोगों की पार्टी थी वो लोगों से कट गई है। ऐसे लोग आ गए हैं who are not pro poor, वो अपनी पॉलिटिक्स कर रहे हैं, लोगों की पॉलिटिक्स नहीं कर रहे हैं। They have become rich.
तो इसमें कहीं ना कहीं एक बदलाव की जरूरत है आपको लगता है?
बिल्कुल, और उसके लिए राहुल गांधी को पूरी ताकत होनी चाहिए। सोनिया जी ने बहुत बड़ी अच्छी लीडरशिप दी। जब वो आई तो उस वक्त कांग्रेस का जहाज़ डूब रहा था, लोग भाग रहे थे कांग्रेस छोड़ छोड़ के, बड़े बड़े कांग्रेसी भाग रहे थे। जब वो आई स्टॉप हो गया, लोग कांग्रेस में वापस आने लग गए। कांग्रेस फिर मजबूत हुई और मजबूत होने के बाद उसने स्टेट्स में भी कांग्रेस की सरकारें आई और सेंटर में भी दो दफ़ा सोनिया जी की लीडरशिप में आई। लीडर वही, लीडर वही है जिसको लोग लीडर मांगे, ठीक है, वही है ना।
मानिए, उसे स्वीकार करें।
तो लोगों को सोनिया जी को माना लीडर तभी तो स्वीकार किया, तभी तो ये सरकार सब आया। तो आज देखिए, आज कश देखिए, कोई कामयाब हो या ना कामयाब हो, आप यूपी में कामयाब नहीं, आप ये नहीं हुए, आपने अपनी पार्टी का ढांचा ही नहीं बदला, कामयाबी भी कहाँ पे? ये तो बहुत जल्दी बात करने लग गए। आप कामयाब नहीं होंगे अपनी पार्टी का ढांचा और सोच और लीडरशिप ना बदलेंगे। जो लोग फेल हो चुके हैं लीडरशिप में, they must give place to the new generation. Honest आदमियों को आना चाहिए काम करने वालों।
क्या आपको लगता है कि आप जैसे कई और जो लोग हैं जो काफ़ी अनुभवी हैं राजनीति में, अपनी पार्टी को कुछ सजेशन भी देते होंगे, जाहिर सी बात है, क्या वो सजेशन सुने जाते हैं?
देखिए, सजेशन मेरी बस एक ही है कि आप एक दफ़ा निकल जाओ और उसके बाद ये लड़ाई जारी रहेगी। कितनी कामयाब होते हैं, नहीं होते, छोड़िए लोगों की खिदमत करने का, लोगों के अंदर जाने का, लोगों को ये महसूस कराने का कि हम आपके साथ हैं, आपका अच्छा भविष्य चाहते हैं, आपके बच्चों के लिए अच्छी तालीम, अच्छे घर, अच्छी रोड, अच्छे कारोबार, अच्छी नौकरियाँ, अच्छी पढ़ाई, अच्छी हेल्थ, ये सब चाहते हैं। People want a better life, sustainable life के सिर्फ जीना, सांस लो आप, बाकी वो को जीना नहीं है।
वो जीना कोई जीना नहीं है। लेकिन क्या आपको नहीं लगता?
ये देखिए, ये ये इस बात पे आना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
You have to change the political setup and the situation. लोगों को टुकड़े फेंकने की ज़रूरत नहीं, उनके लाइफ स्टाइल को ऊंचा बनाने की ज़रूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल सही क्वेश्चन आपने उठाया है यहाँ, बिल्कुल सही प्रश्न आपने उठाया है कि यहाँ लोगों
हाँ, ये ये इसकी तरफ कोई जा नहीं रहा, उनको राज़ी करने की कोशिश है। जो रियल प्रॉब्लम है, we are not touching it.
आपको नहीं लगता कि लोगों की परेशानियों पर राजनीति हो रही है, चाहे वो कोई भी करे, चाहे यहाँ कांग्रेस की बात हो या बीजेपी के या किसी अन्य दल की?
हो रही है। मैंने कहा, मैं तो मैंने तो देखिए आपको पहला कहा कि मैं किसी पार्टी की बात नहीं कर रहा।
जी जी,
I am talking what is in our this.
exactly problem in our country.
हाँ, इस मुल्क में इस वक्त क्या प्रॉब्लम है? नकली पॉलिटिक्स हो रही है, इसकी बजाय जेन्युइन पॉलिटिक्स होनी चाहिए जो गरीब आदमी के लिए, आम आदमी के लिए हो रही है।
बिल्कुल जेन्युइन पॉलिटिक्स होनी चाहिए मेरा।
यहाँ 20 परसेंट लोग अमीर हो रहे हैं और जो 80 परसेंट लोग हो रहे हैं वो और गरीब हो रहे हैं।
जी
या अगर वो अमीर हो भी रहे हैं तो वो ऐसी अमीरी किस बात की जिसमें आधे पे, आधा पेट आपका भर गया, आधा पेट कभी कर, अरे पैंसठ साल के बाद पूरा पेट भरना चाहिए आप।
बिल्कुल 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 सही कहा आपने, यहाँ इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा है, इस पर ध्यान देने की जरूरत है।
हम्म, नहीं नहीं, ये, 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 ये लोगों को ऐसे ही राज़ी करने की पॉलिटिक्स हो रही है। रियल पॉलिटिक्स आप इसके लिए मत करो कि ये हमें कुछ राज करना है या हमें कुछ हुकूमत आनी है या मिनिस्टर बनना है। ये एक हम आज़ादी की जिन लोगों ने इतनी कुर्बानियाँ दी हैं, जो फांसी पे चढ़े हैं, जिनके घर बार बर्बाद हो गए हैं, वो उन्होंने इस किस्म के राज के लिए नहीं दी थी।
बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने देश का ढांचा ऐसा नहीं सोचा था, उन्होंने बहुत ही अच्छा देश का ढांचा सोचा था कि हमारी कुर्बानी का जो सिला है वो तब मिलेगा हमें जब हमारी देश की स्थिति सही होगी, जब हमारे मुल्क का एक एक इंसान सही तरीके से अपने जीवन को चला रहा होगा।
उसमें कहा था कि का ढांचा दें, यस, वो ढा, उस, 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 उस ढांचे के नज़दीक भी हम नहीं पहुंचे। गीतांजलि जी, अभी उसकी परछाई भी हमारे मुल्क में नहीं है। The leadership of our politics is not sincere to that cause.
मुझे आपकी बातों से ये लग रहा है कि आपने अपने वक्त में जब जब आप पार्टी के भीतर भी रहे होंगे या आप उपराज्यपाल भी रहे, पार्टी के भीतर ही हैं आप, जाहिर सी बात है जी, बिल्कुल ठीक करेंगे।
मैं आज भी पार्टी के भीतर हूं और इसको ठीक करेंगे।
लेकिन मेरा ये क्वेश्चन है, आप जब पुडुचेरी गए उससे पहले भी भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते रहे, खासकर वहाँ पुडुचेरी की बात करें जब आप एलजी बनकर वहाँ पर गए, आप करप्शन से
मैं आपको एक बात बताता हूं, सारे हिंदुस्तान में इतना जहालत,
जी जी।
ये ऐसा लगता है कि इक्कीसवीं सदी में वहाँ है ही नहीं, वहाँ तो लगता है कि we are living in a fourteen century, a single man is ruling, he is, वो तो सोलह आदमियों को उसने अपने साथ लगा रखा है।
आप पुडुचेरी की बात कर रहे हैं।
मैं पांडिचेरी की बात रखते हैं, और वो हर तरीके से पैसे लूट के उन चौदह पंद्रह आदमियों को अपने साथ रखता है। उसकी सिंगल आदमी की पार्टी है, वो कांग्रेस में था पहले, आपस में लड़ झगड़।
आपने आपने इसके खिलाफ काफी आवाज भी उठाई।
मैंने बड़ी आवाज़ उठाई।
आपने हाँ।
वहाँ पर क्या देखिए, ढाई करोड़ में मेडिकल कॉलेज की सीट मिलती है एक पोस्ट ग्रेजुएट की, डेढ़ करोड़ में मिलती है एमबीबीएस की, और कोई एग्ज़ाम नहीं होता।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
नाम लेने को एक कमेटी बनी हुई है जिसका नाम है एडमिशन कमेटी, जो कि बिल्कुल फ्रॉड है। मैंने उसके लिए chief justice of supreme court को भी लिखा, मैंने हाई कोर्ट के भी लिखा। अब बात यह है दस लाख की आबादी और दस मेडिकल कॉलेज हैं, can you imagine? इससे ही अंदाज़ा लगा लिए कि पैसे कमाने का वहाँ कितना बड़ा ये ज़रिया बनाया हुआ
उस आवाज को उठाने के बाद जो कुछ भी आपके साथ हुआ, आपको वहाँ से आपकी पोस्टिंग जी
है। देखिए ना, वहाँ से पैसे आते हैं। वहाँ every wrong doer has a protection of the present setup there. एक मेडिकल कॉलेज में नौ लड़कियों ने सुसाइड कर दी, कोई पूछने वाला नहीं क्यों कर दी है, क्यों? All those uh, education mafia, they enjoy the support of the chief minister. कोई कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की ये पोजीशन थी कि जेल से टेलीफोन जाते थे और मैंने छापा मार के 80 टेलीफोन बरामद किए,
बताइए कितना करप्शन, कितना करप्शन बढ़ा,
मोबाइल मोबाइल वहाँ से वो लोगों को थ्रेटनिंग कॉल्स करते थे कि हमारा आदमी आ रहा है, एक्सटॉर्शन के लिए पैसे दे दो।
और ये सब आपने जग जाहिर करने की कोशिश की।
सुनिए, लोग तंग आ गए थे।
हाँ।
मैंने एक महीने में सौ आदमियों को गुंडा एक्ट के मुताबिक पकड़ लिया, जो पहले एक भी नहीं कभी पकड़ा गया।
जी जी जी।
सारे पुलिस अफसर को बदल दिया।
लेकिन आपको नहीं लगता कि आपकी परेशानियों का सफर वहीं से शुरू हो गया?
क्यों? वो उसने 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 कहा कि आप नहीं कर सकते ये। मैंने कहा this is my right. जैसे यहाँ के है, है मैं मैं आ, देखिए वो तो असूली तौर पे तो वो ठीक कर रहा है क्योंकि he is empowered by the constitution.
नजीब जंग और केजरीवाल के बीच में जो हो रहा है। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, संविधान में जो चीज है उससे आप परे नहीं जा सकते, इतर नहीं जा सकते।
सुनिए, मुझे उसकी करने की सज़ा मिली। I did it because I am empowered by the constitution. इसको शाबाश मिल रही है, मुझे सज़ा मिली
बिल्कुल सजा मिली, और ये जो सजा की पीड़ा है, बिल्कुल बिल्कुल
है? और ये मेरी मेरी ईमानदारी की सज़ा है और गरीब आदमी के लिए। अगर भाई आप सारी उम्र कहते रहोगे गरीब आदमियों को पढ़ाओ पढ़ाओ, कौन आदमी ढाई करोड़ रुपए देगा गरीब का बच्चा मेडिकल कॉलेज में दाखिल होगा?
बिल्कुल, कहाँ कैसे एजुकेशन संभव हो पाएगी? और आपको
ये तो एक तो छोटी छोटी चीज़ें हैं, वहाँ पे इतनी करप्शन है कि आप अंदाज़ा ही नहीं
बिल्कुल, और उस करप्शन के अगेंस्ट आप लड़े तो शायद उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ा, जैसे आपने कहा।
वो भरना पड़ा। वो तो क्या देखिए, उन्होंने कहा कि this Governor is very inconvenient to us.
जी।
वहाँ कोई बीजेपी नाम की चीज़ ही नहीं है साउथ में कोई ख़ास, ठीक है।
जी जी।
तो उसने कहा जी मैं आपकी पार्टी में शामिल हो जाता हूँ, मैंने सोनिया गांधी के और राहुल गांधी के फ़ोटो उतार के मोदी का फ़ोटो लगा देता हूँ, आप गवर्नर को हटा दो, इसने हमारा खाना पीना बंद कर रखा है। तो उन्होंने सबसे पहले मुझे हटा दिया। Virendra Kataria कौन सा इतना बड़ा पॉलिटिकल आदमी है जिसको हटाना ज़रूरी है कांग्रेस का।
कुल मिलाकर राजनीति में चाहे कोई भी आ जाए, कोई भी पार्टी आ जाए, लेकिन करप्शन का क्या हाल है ये अभी खुद हमें बताया कटारिया जी ने। किस तरह से उनका सफर परेशानियों से भरा इस भ्रष्टाचार की लड़ाई को लड़ने के लिए बाद में, इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकेंगे। छोटे से ब्रेक, जल्द लौटते हैं।